एपिज अब्दुल क्लाम टेक्निकल उनिवस्टी अकडिवेश्टेशन दोजाते शौबीश में यानि के एकट्यू उनिवस्टी से अफिलेटेड जो भी कॉलेज़े से जिए अगर इस्टूरेंट्स ग्रेजवेशन पोस्ट ग्रेजवेशन में अड्मीचे लेना चाहता है तो जो प्रेजवेशन का प्रोसेश शुरू हो चुका है उसमें इस्टूरेंस के लिए जो कुछ स्टेप्स होंगे यानि के इस्टूरेंस को फॉलो करने होगे तो आये चलते इस्टेप्स ऐसे कौन-कौन से स्टेप्स हैं जो इस्टूरेंस को फॉलो करने होगे यानि कि प्रैमरी रेजिस्टेशन जो प्री रेजिस्टेशन करना होगा उसमें आपको इस्टूरेंट को एक valid mobile number यूजज करना होगा, valid email ID करना होगी, जिसमें कि यानि कि इस्टूरेंट को में जो OTP जाएगा तो mail और mobile number में, ये mail और mobile number आगे further use होता रहेगा, तो इसके बाद registration के बाद students को online payment करनी होगी. Payment में student neft के थुरू कर सकता है, चालान के bank चालान के थुरू कर सकता है या फिर online internet banking कोई भी यानि कि इसमें payment students कोई भी app किसी भी UPI के थुरू payment नहीं कर सकता. जब student payment कर देगा तो इसके बाद जो भी options है यानि कि students के उसके बाद तीन options खुलेंगे final submission, personal information and biometric यानि कि biometric में आपका students का photo sign and thumb impression upload करना होगा personal information में क्या होगा students का हिंदी में name रहेगा mother's name, parents, mobile number, address, permanent and correspondent address रहेगा तो students को इसमें एक और ध्यान देने वाली चीज़ है कि students अपनी personal information में अपना जो name रहेगा वो हिंदी में type करना है यानि कि हिंदी में लिखना है और उसके साथ में mother's का जो name होगा वो इंग्लिश में लिखना है then students का जो third step आएगा वो आएगा biometric यानि कि students को 50 KB, 50 KB के अंदर photo sign, thumb impression upload करना होगा students final submit करने से पहले पूरी details अपनी cross check कर देंगे अगर students की पूरी personal information details सारी cross check सारी information correct दी गई है तो students उस form को finally submit कर सकते अगर किसी student का form finally submitted हो जाता है तो final submit होने के बाद students के form के application form के नीचे बारकोड generate होकर आएगा और ये किसी students के form में बारकोड generate नहीं होकर क्याता है तो उसका form पूरी तरीके से final submit नहीं है जो कि आगे जब next step होगा इसका document uploading and examination form filling का तो form students का reject कर दिया जागा तो exam यानि कि pre enrollment registration form finally submitted करने से पहले carefully देख लीजिएगा लगी student के application form final submit के बाद बारकोड शो कर रहा है या नहीं कर रहा है जो कर रहा है